ओम नमो नाराण मित्रों उँँ असो गो स्वामी मारी चेनल जिवन बुटी उपायमा आप मित्रोंनू स्वागत करू छू मित्रों आजे जे उँँ अउशद्दी विशेमार्ग दर्शन दिवा जेरियो छू एउशद्दी नू नाम छे अश्वगंदा अश्वगंदा विजू नाम छे नू आशं त्रिजू नाम छे ने डोर गुंज ने गणा प्रांत्र ने गोडा हन पन कहे छे तो आउशद्दी चोमासा मायोगी निकले छे बारे मास पन आपन ने जोवा मले छे खास करेने खांदेश नाशिक एबाजो अनो विपुल प्रमाण मा आपन ने जोवा मले छे अईया पन आपन आपन आना छोड जोवा मले छे तो मित्रो आ छोड विशे कमशे कम बेथी अडी फूर जेतलो छोड उँचो थाई छे त्यार बाद एने अंदर जे पिपड़ ना पता होई छे एवा पताओ होई छे लम गोड जेवा पताओ होई छे तो आ अश्वगंदा नी अंदर चनोठी जेवा लाल फडो आवे छे एनी अंदर पन जिना जिना बीज रिंग जिना बीज जेवा बीज होई छे तो आना जे मूल छे एने आपने अश्वगंदा केए छे अश्वगंदा एटला माटे केएचे के ए मोडनी अंदर गोडा ना मुत्र जेवी वास आवेचे एटला माटे आपने अश्वगंदा केएचे तो आ अश्वगंदा खुबत दिविय अउशदी चे और पुष्ट कारक अउशदी चे आउशद्दी रसायन छे आउशद्दी धातु पुष्टी माते बलवान आउशद्दी छे तो मित्रु आजे आउशद्दी विशे मुँँ तमने मार्ग दर्शंदेवा जे रियो छों कै आयुर्वेद नी द्रस्टी आपणने केविरीते ने केम उप्योगी थाय छे एटला माते आजे हुँ तमने जे मार्ग दर्शंदेरी हो छों तो मित्रु जे मानस ने धातु नी पुष्टी माते जे नुँ धातु पातली होई छे एवी वेक्ति एशुं करवू जोए तो ए वेक्ति ने अश्वगंधा अने घी अने उकाडेला दुध साथे जो पिवा मावे तो ए वेक्ति ने धातु पुष्ट थाई जाई छे अने ए राम बाणु छे तो आ एक एनो अमुल्य गुण छे त्यार पछी एनी जो आगल वाद करूं तो गर्ब ने अंदर जे पुष्ट थवा माटे के जे शगर्बा बेंद दिकरी होई छे त्यारे एनु जे बालक छे अने पुष्ट नो होई नबलू होई तो एना माटे पाण एक सरण उपाई छे अने ए उपाई एवो छे के अश्वगंदानू मूड लियावानू अगर तो बेजार माती तयार मले छे ते लियावानू एनो काडो बनावी अने ए बेन ए दिकरी जो कदाच आनू शेवन करवा मावे तो दिरे दिरे पोताना गर्बनी अंदर रेलो जी बालक छे ए तंदुरस्ट अने रुष्ट पुष्ट थाई जाई छे तो एटला माटे आ आसिर्वाद समान छे बेनो माटे पना आसिर्वाद समान छे आ उस दिखुवाज गुण कारी चे मित्रू इथी कदाच उन तमने आगल वात करू तो ए वात एवे छे के जे मारा जेवा व्रद्ध थाई गेला होई छे अने एवा व्रद्ध मालसो माटे शशक्त अने बढ़वाण बनावा माटे अने मोडानी करचलियो दूर करवा माटे इने माटे एक सरण उपाई छे तो ए उपाई वो छे के ए व्यक्तेने अश्वगंदा लेयावे जुए अश्वगंदाने दूदनी अंदर साकर नाखे दूद उपकाडवू जुए एने ए दूद ठंडू थे आपची एने अंदर एक तोलो अश्वगंधा सवारे एक तोलो न एक तोलो सांजे आवे रिते पिवाथी एने घणी बधी तकली बहुत दूर थे जाएशे पोतानू सरेश सशक्त थे जाएशे त्यार व्रदावसतानों जे ऐशा जए दूर थे जाएशे थकां दूर थे जाएशे । गोतोनों नी जे की तकली बहुत छे एपण दूर थे जाएशे मोडानी चेरानी कड़ चलियो छे एपण दूर थे लांबो गाल सुधी आप प्रयोग एने करवो जोए जेती करीने अश्वगंदा पिवा थे एने घणो बदी फाइदो थे जाये छे अपने व्रधत्व गणिक मलतू न थे आप यूवान जेवा थे जेशो माटे आणो उप्योग अचुक करवो जोए अश्वगंदा खूब दिविया उषद्दी छे तो एना थी जो आगडवाद करू तो नाना बालको माटे जे नाना बालको नबला बालको होई चे तो आ बालको माटे सु करवो जोए गणिवकत गणा उच्चारो करवा थे गणा बालको पनपता नो होई अन्ने आवा बालको माटे एक सरण अन्ने रामबान उपाई आपने बताविरी हो चुके आ उपाईक अजमावा थे आपना बाड़क ने जोर्दार फाइदों थाई चे तो इना मत तमारे सूंग करूँ जिए कि तमारे एक भाग अश्वगंदा ले लेवी जुए अन्य आठ भाग दूद नाखो जिए अन्य खड़ी शाकर ने अंदर दूद उकाड़ेलो दूद एनि अंदर एक भाग तमारे रोजे सवार सांज बे टाइम पावंँ जोए तेथी करिने ए बाड़क जो आप अउश्द पिवाथी रुष्ट पुष्ट थाई चे बलवान थाई चे तिवर बुद्धिवान थाई चे शक्तिवान थाई चे तो आउश्द एना मत रामबान चे तो आउश्दी ना जे ग इतली आपने उप्योगी छे तो इना माटे सर्व रोग जे केवा माँ आवे चे के जिने तमाम प्रकार ना जे रोग होई चे तो एवा रोग माटे सुन करूं जोए तो एवा रोग माटे तमारे बहुँ सरण अने इजी रस्तों चे हाल तमने अश्वगंदा मले ते त्यां ती अश्वगंदा ले आवे चोई अने कदाच तमने नो मली शक्ये तो तमारे ये अश्वगंदा बज्यार माथी पन मले चे ते अश्वगंदा ले आवे त्यार बाद लिमडानी गळो ले आवानी आ बेनू चूरुन बनावी अन शाकरवारा दुधनी साथे चो कदाच पिवा मावे तो ए व्यक्ति सदाने माटे निरोगी रहे छे येने कोई पन जातनों रोग थातों न थी एटला माटे आ असिर्वाद समान दिव्य उश्द्धी छे आथी आगल जों तमने एक प्रयोग बता विरियो छूं के जे प्रदर माटे जे बेनों ने जे प्रदर नामनों जे रोग थाये चे जने आपने गामठी भासामा सफेक पाणी कईये चे तो आवा थी आ रोग थी बेनों ने गणी वकद आ रोग था पची कमर नों दुखावो थाये चे गणी वकद सरीर ने अंद अशक्त थाये चे सुस्ति विलानों सरीर थाये चे तो एना माटे पाण आ रामबान इलाज चे के ए बेनने सु करवू जोए तो एने अस्वगंदाले लेवी जोए एक तोलो अस्वगंदाले अने शम भाग साकर नाखे एक गलास दूधनी अंदर उकाली अने त्यार बाद ए जो रोज दिवसनी अंदर एक वार बे वार पिवा मावे तो एने आ प्रदर नाम नो रोग ए थोड़ा देश अठवाड़िया नी अंदर आ रोग तमाम खतम थेई जाए छे तो आप बोज गुण कारिय अउशद्दी छे ना आउशद्दी ना भरपुर आपणे लाब लेवो जोए तो आथी जो कदा तमने आगल वाद करू के जे ने धातू बलवान करवा माटे ध शरीर ने अंदर ख्षीड धातू थेगे ते शरीर निर्माल्य थेई जाए छे जे शक्ते हिन थेई जाए छे तो आपड़ा शरीर ने अंदर जे धातू नी जे जरू जरू आचे शुक्र बिज नी जरू आचे ए शुक्र बिज जो कदास बलवान होई तो इस शरीर सदाने माटे निरोगी रहेचे अने शशक्त रहेचे तो एदा माटे सू करवों जोए तो तमारे मित्रो अश्वगंदा ले लेवी जोए 100 ग्राम अने त्यार बाद 100 ग्राम भरधारों ले लेवो जोए अब 200 ग्राम चुर्णा बनाए वापची तमारे रोजे सवारे एक ग्लास जोदनी साथे एक चमस नाके और रोज सवार और साज आब टे जो कदास अने पिवा मावे एक चमस जेकलोगी नाकी देवा मावे और पिवा मावे तो निरब्ड मान निरब्ड मानस पन बलवान बनी शके टे अने साव माईका अंगला मालस्तने जो कदास अनुशेवन करावा मावे तो ये वेकती बलवान थाईशके छे थाईशके छे तो मित्रो आ उशद्री ना अटला महान गोहों छे आ उस्वधी कुद्रते आपने प्रदान करी छे ए उस्वधी नो आपने भरपूर लापले ओज़ी आ उस्वधी आपने अरेक जिग्याए मड़ी रेए छे तो मित्रो आई शुधी में तमने अश्वगंदा विशे तमने मार्ग दर्शन आइपू गाइडेंस आइपू छे तो मित्रो अवे आज पचीती तमे अगर मारो वीडियो सारो लाइक गोए तो आप लाइक कर जो सस्क्राइब कर जो बेल बटन दबाव जो ओम नमो नाराण